Samsung M21 Lock Screen Stories Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में लॉक स्क्रीन स्टोरेज सेटिंग कैसे सेट कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको लॉक स्क्रीन पे जो है स्टोरेज अप्लाई करना है तो इस वीडियो को देखें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो है सेटिंग शो करके बताने वाला हूँ, उसको फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो आपके लॉक स्क्रीन पे भी स्टोरेज सेट हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको दोस्तों जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन ऑप्शन इनेबल करना है। लॉक स्क्रीन ऑप्शन इनेबल करने के बाद दोस्तों वॉलपेपर सर्विस पर जाना है और उसके बाद डायनेमिक लॉक स्क्रीन या फिर ग्लेंस या फिर सैमसंग, ठीक है, ग्लोबल गोल्स आप कोई भी सेट कर सकते हैं। तो मैं इस अभी के लिए सैमसंग ग्लेंस सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। अभी आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करके अप्लाई कर देना है। ग्लेंस अप्लाइड हो चुका है। लॉक स्क्रीन अभी आप अपने मोबाइल को लॉक करके देखिए। लॉक करने के बाद अनलॉक करें, आपके लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर खुद ब खुद चेंज हो जाएगा, ऑटोमेटिक वॉलपेपर चेंज होते रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने सैमसंग के डिवाइस में lock screen storage setting set कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.